Dosto aaj के इस वीडियो में हम upi lite के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि upi lite kya hota hai। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग upi का इस्तेमाल करते हो या नहीं। तो अब जान लेते हैं कि upi lite kya hota hai। दोस्तों, upi lite एक प्रकार का डिजिटल खाता है जिसे आप कम मूल्य के लेन देन के लिए उपयोग कर सकते हैं। सरकार के द्वारा upi को सबसे पहले लॉन्च किया गया था और इसका चलन काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगा था। तो गवर्नमेंट को पता चला कि upi का इस्तेमाल करने वाले 50% से ज़्यादा ट्रांजैक्शन दो सौ रुपये के नीचे होते हैं और इसीलिए एनपीसीआई ने upi lite को भी लॉन्च कर दिया, जिसमें आप दो सौ रुपये से नीचे के अमाउंट को ट्रांजैक्शन आसानी से कर सकते हो। upi lite की खास बात यह होती है कि इसमें आपको लेन देन करने के लिए पिन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जबकि अगर आप upi से ट्रांजैक्शन करते हो तो उसमें आपको पिन डालना पड़ता है। तो upi lite इसीलिए बनाया गया ताकि दो सौ रुपये से कम के ट्रांजैक्शन लोग यहाँ पर करें और इसमें उनको पिन डालने की ज़रूरत ना पड़े। तो इसलिए दो सौ रुपये से कम का पेमेंट करने के लिए आप आसानी से upi lite का इस्तेमाल कर सकते हो। तो अब आपको पता चल गया होगा कि upi lite kya hota hai और अब जानते हैं कि upi lite kaise kaam karta hai। तो दोस्तों, upi lite भी upi ट्रांजैक्शन की तरह ही काम करता है। फर्क सिर्फ इतना होता है कि इसमें आपको दो सौ रुपये से नीचे के पेमेंट बिना पिन डाले आप आसानी के साथ कर सकते हो। आम भाषा में कहे तो upi lite digital wallet की तरह काम करता है। और अब जानें कि upi lite कैसे इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, सरकार ने कुछ चुनिंदा बैंकों को upi lite को सेटअप करने की परमिशन दी है। तो अगर आपकी बैंक में upi lite का ऑप्शन दिख रहा है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो ऐसे ही एक पेटीएम में भी आपको upi lite का ऑप्शन मिल जाता है। तो अब जानते हैं कि paytm upi lite kya hota hai। तो पेटीएम में आपको upi lite इस्तेमाल करने की सुविधा मिलती है। तो अगर आपके पास पेटीएम में अकाउंट है तो आप उसमें अपने paytm upi lite की में डिटेल डालकर उसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। लेकिन इससे पहले आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।